जय श्री कृष्णा, राधे राधे। दोस्तों, हल्दी को हिंदू धर्म में बहुत पवित्र माना जाता है और इसके कई उपाय आपके जीवन में समृद्धि ला सकते हैं। ऐसे ही उपायों में से एक है हल्दी की गांठ को तिजोरी में रखना। आइए जानें इसके फायदों के बारे में। वास्तुशास्त्र के ऐसे कई नियम हैं जिनका पालन आपके घर में समृद्धि लाने में मदद करता है। यदि घर की हर एक चीज वास्तु के अनुसार सही स्थान पर रखी होती है तो आपके जीवन में उन्नति होती है। यही नहीं, कुछ विशेष स्थानों पर चीजों को रखने से आर्थिक स्थिति भी बनी रहती है। ऐसे ही वास्तु के अनुसार हल्दी को तिजोरी में रखने से आर्थिक समृद्धि और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। हल्दी को हिंदू धर्म में एक पवित्र और शुभ सामग्री के रूप में जाना जाता है, जो किचन में मसाले के रूप में इस्तेमाल होने के साथ घर की नकारात्मक ऊर्जा को भी दूर करने में मदद करती है। इसमें शुद्धिकरण के गुण मौजूद होते हैं। इसका सही तरीके से इस्तेमाल करने से सकारात्मक ऊर्जा को घर की तरफ आकर्षित किया जाता है, नकारात्मक ऊर्जा को दूर किया जा सकता है। आइए लाइफ कोच और एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर शीतल शप्रिया से जानें घर की तिजोरी में हल्दी की गांठ रखने के वास्तु लाभों के बारे में। वास्तु में हल्दी के फायदे। वास्तु की माने तो हल्दी सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती है, जिससे धन लाभ के साथ स्वास्थ्य जैसे कई लाभ हो सकते हैं। हल्दी आपके घर या वर्क प्लेस में सकारात्मक और शुभ वातावरण बनाने में मदद करती है, जिससे सौभाग्य और समृद्धि बनी रहती है। बुरी नजर से बचाने के लिए हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है और किसी भी तरह के दुर्भाग्य को दूर करती है। वास्तु में ऐसा कहा जाता है कि हल्दी से घर के वातावरण को शुद्ध किया जा सकता है। धन को आकर्षित करती है हल्दी। यदि आप तिजोरी में हल्दी की गांठ रखती हैं तो यह घर के लिए वित्तीय समृद्धि को आकर्षित करती है, जिससे घर की आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहती है। कहा जाता है कि किसी भी स्थान पर हल्दी सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती है, जिससे वित्तीय समृद्धि बढ़ सकती है। ऐसा भी कहा जाता है कि यह उन बाधाओं को दूर करने में मदद करती है जो आपको धन लाभ से रोक रही हों। तिजोरी में आपके सामान की सुरक्षा करती है। वास्तु में ऐसा कहा जाता है कि हल्दी की गांठ आपकी तिजोरी में रखे सामान को चोरी और होने से बचाती है।
ऐसा माना जाता है कि यह आपके सामान के चारों ओर एक मजबूत ऊर्जा का क्षेत्र बनाती है, जिससे चीजों को सुरक्षित रखने में मदद मिलती है। अगर आप आर्थिक लाभ को बढ़ाना चाहती हैं तो हल्दी की गांठ को तिजोरी में रखना आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। तिजोरी में हल्दी की गांठ रखने के नियम। तिजोरी में हल्दी की गांठ रखने के कुछ विशेष नियम होते हैं जिनका पालन जरूरी होता है। इसके लिए आप एक ऐसी haldi haldi से दूर करें जीवन की हर बाधा की गांठ लें जो कहीं से भी टूटी फूटी न हो। इसे पानी से धोकर सूखा लें और एक लाल कपड़े में लपेटें। ऐसा माना जाता है कि कपड़े के लाल रंग से हल्दी की ऊर्जा और ज्यादा बढ़ जाती है, जिससे धन लाभ के योग बनते हैं। हल्दी को तिजोरी में ऐसे स्थान पर रखें जहां किसी की नजर न पड़े। कोशिश करें कि तिजोरी को सूखी और ठंडी जगह पर ही रखें। तिजोरी में हल्दी की गांठ रखने की सही दिशा। हल्दी को तिजोरी के उत्तर पूर्व कोने में रखना चाहिए। उत्तर पूर्व कोने को घर का सबसे शुभ कोना माना जाता है, क्योंकि इसे धन और इसे समृद्धि का क्षेत्र कहा जाता है। हल्दी एक संवेदनशील मसाला माना जाता है और अगर इसे ठीक से न रखा जाए तो इसकी शक्ति कम होने लगती है। यदि आप तिजोरी में हल्दी की गांठ रखते समय इन नियमों का पालन करती हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी और धन लाभ होगा।